Hello Scorpio, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ और हम देखने वाले हैं कि आपके लिए 11/11 Portal क्या खास लेकर आने वाला है। तो चलिए ये देखते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड Scorpio, ठीक है। और अगर आपको Personal Reading चाहिए तो आप बुक कर सकते हो। मेरे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा मेरा Instagram भी, मेरा WhatsApp भी। आप वहाँ पे मैसेज, मतलब कि WhatsApp पे आप मुझे मैसेज करो, ठीक है। कॉल भी करते हो तो चांसेस है बात हो जाएगी, बट आप मैसेज करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। अ, और मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि जैसे ही आप कांटेक्ट करते हो उसी दिन ही मैं आपको आपकी रीडिंग दे दूँ, ठीक है। तो टाइम का भी कोई लोचा नहीं है कि अब आपको कब मिलेगी, आप वेट को कब वेट करना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। प्लस यहाँ पे ये भी है कि आज का जो दिन है वो बहुत ख़ास है। आज के दिन कहा जाता है कि बहुत सारे डोर्स ओपन होते हैं, स्पेशली न्यू बिगनिंग्स के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। आप चाहो तो मुझसे रेमेडी भी आज के दिन के लिए ले सकते हो कि आज के दिन ऐसी कौन सी रेमेडी करें या क्या करें जिससे हम चीज़ों को मैनिफेस्ट कर पाएँ, ठीक है। उसके लिए भी आप आज के दिन मुझसे चाहो तो कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। आइए देखते हैं। Remedies की चार्जेस भी बता देती हूँ, 199 लेंगे, जिसमें मैं आपको रेमेडी दूंगी अच्छी सी आज के लिए, जो सिर्फ आप आज के दिन ही करोगे, ठीक है। आइए देखिए, ये बात सिर्फ मैं बता भी तो रही हूँ तो सिर्फ आपकी वीडियो पे बता रही हूँ, मुझे और वीडियोस पे भी बताने थे, बट कोई नहीं, सबको बताऊँगी मैं। हम्म, जिनको लेने होंगे वो ले सकते हैं। अब आपकी, आपकी वीडियो पे बताया, इसका मतलब आप में से कुछ ऐसे लोग हैं जिनको ज़रूरत होगी। अचानक से यूनिवर्स ने कहा कि क्लिक किया माइंड में कि बताना है मुझे, ठीक है, बता दूँगी आपको। क्या बात है, कार्ड्स तो बहुत अच्छे आ रहे हैं। <laughs> ओके, चलिए देख लेते हैं क्या खास मैसेजेस हैं आपके लिए यूनिवर्स की तरफ से आज के दिन में, और आज आपके लाइफ में बदलाव हो सकते हैं, या जो बदलाव होंगे वो दिखेंगे, पर आज जैसे डोर ओपनिंग हो रही है तो वो दिखेंगी चीज़ें, पर टाइम लगेगा वो दिखने में भी, बट हो जाएंगी। चलिए, सबसे पहला कार्ड जो आपके लिए वो है beware of self delusion. ना ही खुद को बहुत कम आंकना है, ठीक है, और ना ही कुछ ज़्यादा ही खुद को समझना है कि मैं तो क्या ही हूँ, मैं तो कुछ और ही हूँ, ठीक है, ये भी नहीं करना। तो कम भी नहीं आंकना खुद को, आ, अपनी रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपनी वर्थ को नहीं समझोगे, खुद की रिस्पेक्ट नहीं करोगे, खुद को बैड वर्ड्स नहीं बोलने कभी कि मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, ये हो गया, नहीं करना, ठीक है।
Pay attention to your health, अपनी हेल्थ का ध्यान दीजिए, आपकी हेल्थ थोड़ी डिस्टर्ब रह सकती है, वैसे भी मौसम चेंज हो रहा है बट फिर भी। चेयर फील्ड, कोई तो आ रहा है, someone new is entering your life, कोई नया आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, और इससे अच्छी खुशखबरी क्या हो सकती है। Period of prosperity and abundance, इससे अच्छी खुशखबरी ये हो सकती है कि period of prosperity and abundance, तो कहीं ना कहीं लाइफ में फाइनेंशियली ग्रोथ करना या अबंडेंस की एनर्जी ऐसी होती है कि मेरी, मेरी लाइफ के हर क्षेत्र में, मैं हर फील्ड में सब अच्छा हो रहा है, सब बढ़िया हो रहा है, ठीक है। तो वैसा फैमिली मैटर, फैमिली में कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन है, फैमिली में कुछ, कुछ हो सकता है, सेलिब्रेशन हो सकता है। Pay attention to your work, अपने काम पर ध्यान दीजिएगा, इस समय पे आपका काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, वर्कलोड ज़्यादा हो सकता है, या इस समय पे मेहनत करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Someone you know is undependable and insincere, तो हो सकता है कोई है जो गलती कर रहा है, जो है जो इनसिंसियर है, तो या तो इसकी इनसिंसियरिटी को माफ़ कर दीजिए, गलती कर रहा है, इमेच्योर है, कोई बात नहीं, या तो उसको समझाइए कि क्या सही और क्या करना चाहिए। Dealing a relationship with a woman with dark complexion और हेयर, तो ये डार्क वुमेन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, सिस्टर हो सकती है आपके लिए, आपकी फ्रेंड हो सकती है, आपकी खुद की बेटी हो सकती है, आपकी वाइफ हो सकती है, आपकी मदर हो सकती है, कोई भी हो सकता है। Wheel, indecisiveness allowing your life to ramble aimlessly. देखिए कभी कभी हमें समझ में नहीं आता ना कि हम क्या डिसीजन लें, मेरे लिए क्या सही होगा। कभी कभी ना छोड़ देना चाहिए टाइम पर, जहाँ भी लेके जा रही है डेस्टिनी, लेके तो अपने जगह पे जाएगी, चाहे मैं ऐसे घूम के जाऊँ या चाहे सीधे सीधे पहुँच जाऊँ, लेके मुझे जाना वहीं पर है डेस्टिनी को। तो ठीक है, नहीं समझ में आ रहा क्या करें तो छोड़ देना चाहिए, ये डेस्टिनी कैसे ना कैसे करके तो लेके जाएगी। और यहाँ पे आपके लिए कि, अ, four leaf clover, great and good fortune, ठीक है, तो बहुत अच्छा समय कह सकते हैं इस समय आपके लिए आ रहा है, समय आने वाला बहुत अच्छा होने वाला है, बस अपनी हेल्थ का ध्यान रखिएगा यहाँ पर। और हो सकता है ये आप भी हो सकते हो, अपनी हेल्थ को लेके ही आप इनसिंसियर हो रहे हो, ध्यान नहीं दे रहे हो, तो coffin, ending and new beginning, आपकी लाइफ में कोई कुछ न्यू बिगिनिंग्स होने वाली है, उससे पहले एंडिंग्स भी होंगी, कुछ चीज़ें ख़त्म होंगी आपकी लाइफ में। मेन मेल, तो ये मेन मेल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एक डार्क वुमेन आ चुकी है, एक मेन मेल आ चुके हैं, तो ये दोनों रिलेशनशिप में भी हो सकते हैं। आपके लाइफ में हो सकता है आपका मेन मेल आने वाला है, एंट्री करने वाला है, और मेल्स आप देख रहे हो तो आपके लाइफ में कोई डार्क वुमेन आने वाली है, डार्क वुमेन के साथ रिलेशनशिप एंड हो रहा है या डार्क वुमेन के साथ रिलेशनशिप शुरू हो रहा है। क्योंकि ये चेयर फील्ड है तो हो सकता है ये एंट्री की ज़्यादा साइन मुझे दिखाई दे रही है कि एंट्री होने वाली है इनकी। गिफ्ट, कोई आपको गिफ्ट दे सकता है या आप किसी को गिफ्ट दे सकते हो, ठीक है, किसी को अच्छा फील करा सकते हो, कोई आपको अच्छा फील करा रहा है।
ठीक है, तो किसी तरह का गिफ्ट इन्वॉल्व है यहाँ पर। हो सकता है कि फैमिली मैटर आया तो फैमिली में किसी का बर्थडे आने वाला है, तो कोई गिफ्ट आप उनको दे सकते हो, वो आपको दे सकते हैं। सेलिब्रेशन, वो फैमिली में हमने कहा था कि कुछ सेलिब्रेशन भी हो सकता है, कुछ अच्छा भी हो सकता है, कोई डिसीजन फैमिली में लेना हो, कुछ भी हो सकता है। तो फिलहाल सेलिब्रेशन तो कुछ अच्छा होते हुए दिखाई दे रहा है। पोस्टपोनमेंट, कोशिश करिएगा इस समय पे कुछ कोई चीज़ पोस्टपोन मत करिए, जो हो रहा है होने दीजिए, ठीक है। गिल्ट नहीं तो गिल्ट होगा। अ, हो सकता है किसी बात का आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने ये क्यों किया, मुझे नहीं करना चाहिए था, ठीक है। तो जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए किसी चीज़ को लेकर। द आउटसाइडर, कुछ डोर्स हैं यहाँ पर, देख रहे होंगे आप, न्यू बिगिनिंग्स के हैं स्पेशली मुझे दिखाई दे रहा है। तो या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन में आप फंस गए जिसमें आपको लग रहा है मैं स्टक हो चुका हूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, लेकिन करना तो आप ही को पड़ेगा। यूनिवर्स आपकी सिर्फ इतनी मदद कर सकती है कि इस चेन का लॉक खोल दे। चेन तो आपको इस, इस दरवाजे से हटानी है जिससे आप इस डोर को ओपन कर पाओ। तो जो भी चेंजेस लाने वो आप ही करोगे, करना आप ही को पड़ेगा, अपने से कुछ नहीं होगा। बट यही है कि यूनिवर्स आपकी मदद ज़रूर करेगी। प्योरीफिकेशन, कुछ लोगों को लाइफ से निकालना ज़रूरी होता है, या फिर जैसे कॉफ़िन है ना, कुछ चीज़ों को एंड करना बहुत ज़रूरी होता है। स्पेशली साफ़ सफाई का मतलब यही है कि अगर आपके थॉट्स नेगेटिव है तो उसको निकालो लाइफ से, लोग नेगेटिव है तो उनको निकालो लाइफ से, क्या करोगे, ठीक है। जब वो अच्छा, इस पर भी मैंने देखा था कि कुछ लोग भड़के थे, यार मुझे याद आ गया, लोगों को लाइफ से निकालने को लेके भी कुछ लोगों का ऐसा आर्ग्यू, कुछ कह रहे थे, उन्होंने कुछ कमेंट किया था कि आ, हम ऐसे कैसे लोगों को निकाल दें, रखिए आराम से रखिए, अगर वो आपको पेन दे रहा है, आपको अच्छा लग रहा है वो पेन रखिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये आपका डिसीजन है कि आपको किसको रखना है किसको नहीं रखना है, मेरा काम बस आपको रास्ता दिखाना है। अवेकनिंग, ओके, तो यहाँ पे ये जो अवेकनिंग जितना सुंदर लग रहा है ना सुनने में, वो उतना सुंदर होता नहीं है, ठीक है। बट हो सकता है आप में से काफ़ी ऐसे लोग हैं जो अवेकनिंग में एंटर कर रहे हो, कुछ लोग बीच में ही हो उस पीरियड के, और कुछ लोग की एंडिंग हो चुकी है उस पीरियड की। हो सकता है एंडिंग हो गई हो, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहला कार्ड इसमें कॉफिन का था यहाँ पर। तो अगर आपकी अवेकनिंग ख़त्म हो चुकी है और आप ऑलरेडी जागरूक हो चुके हो अपनी ज़िंदगी को लेकर, तो ये अब अच्छा लाइफ अच्छी रहेगी, काफ़ी बेटर रहेगी। नहीं तो मतलब पहले ही आपने अपने लाइफ के दुखों को झेल लिया है, तो अब लाइफ बेटर होने के चांस बहुत है, ठीक है। झेल रहे हो मतलब बीच में ही हो अवेकनिंग के, तो अच्छा बुरा अच्छा बुरा रोना वोना भी थोड़ा पड़ता है इसमें। बट क्या होता है कि जब कहते हैं ना बटरफ्लाई, जब आपके पंख निकल रहे होते हैं तो आप बनोगे तो बहुत खूबसूरत, पर जब वो पंख निकल रहे होते हैं तो पेन, थोड़ा सा पेन होता है। तो वही चीज़ है कि वो पेन वाला पीरियड है, और जब बटरफ्लाई बन जाओगे तब तो बहुत ही खूबसूरत, राइट। तो वैसा कुछ पीरियड आपका चल रहा है एक तरीके से, ये समझ लीजिए। तो आप लोग अपने सिचुएशन के हिसाब से समझ सकते हो कि मैं शुरुआती दौर में हूँ, नहीं मेरी लाइफ में सब चंगा, मतलब अभी शुरू हो रहा है, ठीक है, मैं अभी पेन से गुजर रहा हूँ, मतलब चल रहा है, या मैं अभी बहुत बुरे पेन से गुजरा हूँ, अब अच्छा होगा आपके साथ, ठीक है। तो वो आप समझ जाओ कि मैं अभी किस स्टेज पे हूँ लाइफ के। चैरियट, जिस तरह से चैरियट आया उस हिसाब से तो कहूँगी कि अच्छा ही होगा आगे का समय। अभी तक स्टक थे, काम बंद नहीं रहते, चीज़ें सही नहीं चल रही थी, आपके फेवर में नहीं थी, तो सब होगा, अब वो सब चीज़ें अच्छी होंगी। नाइन ऑफ सोर्ड्स <laughs> कुछ लोग के लिए नहीं होंगी, कुछ लोग मुझे ऐसा दिखाई दे रहा परेशान रहेंगे और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे, रात को नींद ख़राब करेंगे और चैन की नींद नहीं आएगी, परेशान से दूर दिख रहे हैं, तो रातों की नींद थोड़ी सी ख़राब हो रही है। एम्प्रेस, अगर आप यहाँ पे, अगर आप में से कुछ लोग ऐसे जो बेबी मैनिफेस्ट कर रहे थे तो बहुत अच्छा है। हीलिंग हाँ हो रही है यहाँ पर। Five of cup, disappointment, eight of cups, the emperor. हो सकता है इस, वाओ कितना प्यारा कार्ड है, emperor and empress, couple made for each other, ठीक है। तो हो सकता है किसी फीमेल को या मेल से डिसअपॉइंटमेंट है, चला गया छोड़कर, डिसअपॉइंटमेंट हो रहा है, बुरा लग रहा है, रातों की नींद ख़राब हो रखी है, या इस मेल को इश्यू हो सकता है कि मेरी फीमेल मुझे छोड़ के चली गई है, मुझे बुरा लग रहा है, मेरे प्यार में मुझे बहुत डिसअपॉइंटमेंट मिल रहा है, पेन मिल रहा है, चूँकि वो मुझे चली गई है छोड़कर, ठीक है। तो ऐसे भी है जो प्यार में है और डिसअपॉइंटेड है कि मेरा पार्टनर मुझे छोड़ के चला गया है, बुरा लग रहा है कि क्यों छोड़ के गया, ठीक है, उसका दुख भी मैं देख रही हूँ आप ज़ाहिर कर रहे हो, तो वो भी नज़र आ रहा है आपके लिए यहाँ पर। पर एट ऑफ कप्स हो सकता है आप भी, आप भी हो सकते हो कि आप किसी को छोड़कर जा रहे हो कि आपको लगेगा नहीं अब मुझे नहीं रहना, लेकिन उसका छोड़, आप उसको छोड़ के जा तो रहे हो क्योंकि आपको लग रहा है मैं इसके साथ नहीं रह सकता, बट आप भी नहीं रह पा रहे हो क्योंकि वो चीज़ें परेशान कर रही, रह रह के परेशान कर रही है। पर एक टॉक्सिक रिलेशनशिप से बाहर तो आना ही है, अगर वो, वो फुलफिल नहीं कर रहा, वो हैप्पीनेस नहीं दे रहा है तो उस तरीके से तो थोड़ा सा रास्ता डिफ़िकल्ट रहेगा, बट शायद आपका डिसीजन सही भी हो सकता है कुछ लोगों का। पर यहाँ पे एक जोड़ी बहुत अच्छी से डिवाइन फेमिनाइन डिवाइन मैस्कुलाइन की जोड़ी कहते हैं, emperor empress made for each other, ठीक है। पर ये दोनों क्या होते हैं ना, दोनों का ये कि मैं, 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 मेरी चलो, मेरी चलेगी, मेरी चलेगी, मेरी सुनो, मेरी सुनो, ईगो फाइट, ईगो क्लैशेस बहुत होते हैं इनमें। तो हो सकता है आपके में भी ऐसा कुछ देखने को मिले। बाकी रिलेशनशिप में अप डाउन हो सकता है, तो ये अब आप पे है कि आप इस चीज़ को कैसे मेंटेन करके चलते हो, क्या होने वाला है, क्या कैसे करते हो, ठीक है। हम्म, अगर कुछ समझ में ना आए तो छोड़ दो उस चीज़ को, बहुत ज़्यादा पीछे पड़ने की ज़रूरत नहीं है। कभी कभी पेशेंस रख के टाइम पे छोड़ देना चाहिए चीज़ें, तो ज़्यादा अच्छा होता है, जैसे कि आपके लिए कार्ड भी आया था। तो ये थी आपकी रीडिंग, अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.